Hello friends, welcome to INDIANSTUDY। INDIANSTUDY पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए moolbidhi के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्ति कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अपराध का आवश्यक तत्व नहीं है? जल्दी बताइए। तो कौन सा अपराध का आवश्यक तत्व नहीं है? देखो, चेष्टा, किसी अपराध करने की चेष्टा, यह आवश्यक तत्व में आता है। किस कारण से अपराध किया जा रहा है, हेतु का मतलब कारण होता है, किस कारण से अपराध किया जाता है यह भी आता है। कारण करने की या अपराध करने की इच्छा क्या है अपराधी की, तो यह भी हो जाता है। आपराधिक तत्व, आपराधिक तत्व जो है ये आपका अपराध का आवश्यक तत्व नहीं है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से अपराध के लिए क्या आवश्यक नहीं है? जल्दी बताइए। अपराध के लिए क्या आवश्यक नहीं है? अपराध का आशय क्या है? वर्जित कार्य क्या है? कार्य के लिए दंड क्या दिया जाएगा? ये सभी जो है वो आशय है। लेकिन उद्देश्य, अपराध का उद्देश्य ये केवल अपराधी ही जानता है, तो इसलिए उसके लिए उद्देश्य जो है वो आवश्यक नहीं है अपराध का, इसलिए तो वो अपराध करता है। अगर उसको उद्देश्य पता चल जाए कि इस अपराध का उद्देश्य ये है, उस उद्देश्य उसको तो पता होता है, लेकिन एक्चुअल में उद्देश्य जो है वो अपराध का तत्व नहीं होता है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। ठीक है, आपराधिक मना स्थिति में शामिल नहीं है। आपराधिक मना स्थिति में कारण यानी कि हेतु जो है ये शामिल नहीं है। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा कठोर दायित्व का अपराध है? जल्दी बताओ कौन सा कठोर दायित्व का अपराध है? तो सही आंसर हो जाएगा द्वि विवाह। द्वि विवाह जो है ये कठोर दायित्व का अपराध है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय दंड संहिता लागू नहीं है, जल्दी बताइए भारतीय दंड संहिता किस पे लागू नहीं है? राजनयिक अभिकर्ताओं पर, बिल्कुल ठीक, इन पे लागू नहीं है। युद्ध अपराधों पर, इस पे भी नहीं है, या विदेशी शत्रु पर, इस पे भी, उपरोक्त सभी पर जो है वो लागू नहीं है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा भारत से परे किए गए अपराध लागू की बात करती है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? धारा तीन एवं चार, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, डेली बेसिस पे सुबह दस बजे मैं अनअकैडमी पर फ्री स्पेशल क्लास लेता हूं, एक दस बजे एक ग्यारह बजे, दो स्पेशल क्लास होते हैं, दोनों ही फ्री ऑफ कॉस्ट है। दोनों ही क्लास में मैं आपको हिंदी को बिल्कुल टॉपिक वाइज कवर करवा रहा हूं। अब किस तरीके से मैं आपको हिंदी पढ़ा रहा हूं मैं आपको नहीं बता सकता, क्योंकि एक बार आप क्लास में आकर के देखोगे तब आपको पता चलेगा कि कितना क्वालिटी कंटेंट मैं आपको वहां पर प्रोवाइड करवा रहा हूं। तो मेरे कहने से एक बार जरूर से आइएगा ताकि आप लोगों को यह पता चल सके कि वहां पर कितनी अच्छे तरीके से आपको हिंदी कवर करवाई जा रही है। और अगर आपको क्लास समझ में ना आए, पसंद ना आए, तो मैं तो आपको डायरेक्टली कहता हूं कि आप क्लास को डिसलाइक करना और चले आना। ठीक है, क्लास तक पहुंचने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फिर भी अगर आप नहीं पहुंच पा रहे हैं तो मैं आपको पूरा ट्यूटोरियल बता दे रहा हूं।
आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरी स्पेशल क्लास लेने पे, जो रोज़ सुबह ग्यारह बजे चलती है। आप जैसे ही अनअकैडमी पर अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने ये विंडो खुल करके आएगी, तो आपको UP triple S C search करना है, यूपी ट्रिपल एस सी या स्टेट पीसीएस में आपको ये यूपी ट्रिपल एस सी देखने को मिल जाएगा। तो हमने ये देखो ये मिल गया यूपी ट्रिपल एस सी, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने हिंदी को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, हमको हिंदी मीडियम से पढ़ना है। आगे की जो आपकी प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर हो जाएगी और आपको यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी लिख करके आ जाएगा। देखो ये लिख करके आ गया यूपी ट्रिपल एस सी। अब यूपी ट्रिपल एस सी कैटेगरी में आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है ये सर्च पे और यहाँ पर आपको मेरा नाम सर्च करना है। मेरा नाम है Tariq Sarwar, T A R I Q, Tariq Sarwar, ये मेरा नाम है। तो देखो मैं आपको वहाँ पर दिख जाऊंगा, ये दिख गया मैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करोगे तो आपके सामने इसको आप क्लिक करोगे तो मेरी सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी, जो आगामी क्लास होंगी वो भी आ जाएंगी। देखो ये सारी क्लासेस आ गई। अभी हाल ही मैं क्लास लेकर के हटाऊँ सैंतीस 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 मिनट पहले। तो आपको मेरी क्लास देखना है, सपोज करो यही वाली क्लास देखना है, तो मैं आ, मैंने क्लिक किया। तो अब क्या करना पड़ेगा सर, आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। जैसे ही मैंने आपको क्लास में किया तो अनलॉक कोड आपको मांगा है, तो अनलॉक कोड है आपका INDIANSTUDY, जो कि हमारे चैनल का नाम है INDIANSTUDY, कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं है ये है। और इसको हमने अनलॉक कर दिया। अब आपके सामने क्लास अनलॉक हो गई। आराम से आप क्लास का लुत्फ़ उठाइए और डेली बेसिस पे आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाया करेगी। अब आपको समझ में अभी आ गया होगा सब कुछ, ठीक है। अब मिलते हैं, जैसे भी आपकी क्लास होगी आप उस तरीके से देख लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि भारतीय दंड संहिता की धारा 10 में स्त्री शब्द द्योतक है। पढ़ा चुका हूं, कम से कम दो बार पढ़ा चुका हूं ये क्वेश्चन। तो स्त्री शब्द किसका द्योतक है? किसी भी आयु की स्त्री का। तो दूसरा ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय दंड संहिता की हर परिभाषा, हर दंड व हर उपबंध साधारण अपवाद के अध्ययन अध्ययनाधीन होगा, यह किस धारा में कहा गया है? तो किस धारा में कहा गया है? धारा छह में कहा गया है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय दंड संहिता की किस धारा में समान आशय के सिद्धांत को बताया गया है? जल्दी बताओ। तो धारा चौंतीस में बताया गया है ये, पहला ऑप्शन करेक्ट। भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा भारत शब्द को परिभाषित करती है? बेहतरीन क्वेश्चन। तो सही आंसर हो जाएगा आपका धारा अठारह, तीसरा ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सी धारा पृथक आशय के सिद्धांत पर कार्य करती है? तो कौन सी धारा करती है? तो सही आंसर हो जाएगा धारा अड़तीस। ये धाराएं आपको याद होना चाहिए भारतीय दंड संहिता की, ध्यान रखना। टॉपिक ही आपका भारतीय दंड संहिता चल रहा है और ये धाराएं आपको हर हालत में याद होना चाहिए क्योंकि इंपोर्टेंट धाराएं हैं, ठीक है। और ना हो याद तो दोबारा वीडियो को देख लेना टू एक्स स्पीड में, तो अच्छे से रिवीजन भी हो जाएगा। भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस के अंतर्गत, चौबीस के, चौंतीस के अंतर्गत दायित्व होता है।
संयुक्त का। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा दंड प्रकार नहीं है? जल्दी बताओ कौन सा दंड प्रकार नहीं है? निर्वासन, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। उच्चतम न्यायालय ने किस वाद में यह कहा कि पत्नी अपने पति को संरक्षण देने पर दोषी नहीं ठहराएगी, ठहराई जा सकती है? तो किस बात में कहा यह सुप्रीम कोर्ट ने? तो सही आंसर हो जाएगा आपका तमिलनाडु राज्य बनाम नलिनी वाद, पहला ऑप्शन करेक्ट। एक सफल अभियोजन का परिणाम होता है, तो एक सफल अभियोजन का जो परिणाम होता है दोष सिद्धि होगा सर, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आजीवन कारावास हो सकता है, आजीवन कारावास हो सकता है, तो आजीवन कारावास जो है ये कठोर कारावास की श्रेणी में आएगा, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। अपराध के लिए किसी सिद्ध दोष व्यक्ति को कुल मिलाकर कितने समय के लिए एकांत परिरोध में रखा जा सकता है? तो सही आंसर हो जाएगा केवल तीन माह, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। किसी व्यक्ति का कृत्य साधारण अपवाद के अंतर्गत आता है तो उसे कितना दंड दिया जा सकता है? तो उसे कोई भी दंड नहीं दिया जाएगा, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक जल्लाद जो मृत्यु निष्पादित करता है भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत आपराधिक दायित्व से मुक्त है? क्योंकि जल्लाद जो है वो फांसी के लिए आ, क्या करता है, फांसी देता है जो भी होता है, तो ये उसका अपराध अपराध नहीं माना जाएगा, ये भारतीय दंड संहिता की किस धारा में है? तो सही आंसर हो जाएगा धारा अठहत्तर में, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। मैकनॉटन का वाद निम्नलिखित में से किस बचाव के आधार से संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा चित्त विकृति, चौथा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी व्यक्ति की सहमति से कारित की जा सकती है? तो किसी व्यक्ति की सहमति से क्या कारित की जा सकती है? उपहति, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किस वाद में अस्वस्थ मन का बचाव के रूप में होने का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया? तो ये आर बनाम मैकनॉटन बाद में कहा गया, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। निम्न में से कौन सी धारा अनैच्छिक मतत्ता के आधार पर प्रतिरक्षा से संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका धारा पिचासी, पहला ऑप्शन करेक्ट। प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार किससे संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा शरीर एवं संपत्ति दोनों से, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। आत्मरक्षा का अधिकार है, तो आत्मरक्षा का अधिकार जो है वो अपने शरीर के प्रति अपराध से प्रतिरक्षा, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। और लास्ट क्वेश्चन, किस मामले में आत्मरक्षा का अधिकार उपबंध नहीं होगा? लोक सेवक द्वारा किया गया कार्य, आपराधिक अतिचार को रोकने में या जंगम संपत्ति की रक्षा में या उपरोक्त सभी। तो सर इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 25 या 26 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस moolbidhi के, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।